कसरावास से आठ किलोमेटर दूर भील गाउं की रहने वाली अनूबाई तवने खरगों ने जिला पंचा तधक्ष और बापो सिंग परिहार ने उपाधधक्ष पत की शपत ली इनके साथी सभी जिला पंचा सदस्यों ने भी शपत गरहन की कॉंग्रेस के 26 में से 12 सदस निर्वाचित हुए थे जबकि भाजपा के 11 और 3 निर्दलिये में 2 सदस जैस के निर्वाचित हुए थे लेकिन भाजपा ने निर्दली और जैस के समर्तन से दोनों महतवपूर्ण उपदों पर दो वोटों के अंतर से कब्जा कर लिया था अध्धक्ष ने शपत लेने के बाद कहा कि पीएम निरेंद्रु मोदी और सियम शवरासिंग चुहान की हर योजनाओं को गावों तक पहुचाना हमारा लक्ष होगा जन्ता की सेवा और गावों का विकास प्रात्मिक्ता होगी इधर उपाद्धक्ष बापु सिंग परिहार का कहना था कि सभी सदस्यों ने शपत लेकर विकास का संकल्प लिया है सभी की प्रात्मिक्ता है गाओं का विकास, सरकार की सभी जन कल्याणकारी योजनाओं का लोगों को लाभ मिले यही हमारी प्रात्मिक्ता है प्रात्मिक्ता है के बाद जिस इस्वास के साथ जनतानम को बनाया है उस इस्वास के लिए तनमंधन से जमिन पर उत्तर कारियों की शुरुआत करें